हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। दोस्तों प्रेग्नेंसी हर एक लेडी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज होता है। इनमें प्रेग्नेंट लेडी को कुछ खास अनुभव भी होते हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स का सामना भी महिलाओं को करना पड़ता है। उन्हीं प्रॉब्लम्स में से एक प्रॉब्लम होती है प्रेग्नेंसी के दौरान आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगना, आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाना और ऐसा होने की वजह से आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन की समस्या होने लगती है और भी कई समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेग्नेंसी के दौरान प्रेग्नेंट लेडी को Overheating यानी अचानक से ज़्यादा गर्मी क्यों लगती है, इसके पीछे क्या कारण होते हैं और इससे बचने के लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को SCBRIBE ज़रूर करें और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको पसंद आती है, हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है आगे काम करने के लिए, वीडियोज़ को बनाने के लिए। तो लाइक और SCBRIBE ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। प्रेग्नेंसी के दौरान Overheating के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि प्रेग्नेंसी टाइम में आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन तेज़ी से होने लगता है, तो उस वजह से भी ऐसा हो सकता है, और आपका हार्ट भी ज़्यादा मेहनत करने लगता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है। आपके और आपकी बेबी को ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए आपका मेटाबॉलिज्म भी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से भी आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ सकता है। अगर आप भी प्रेग्नेंसी टाइम में अपनी बॉडी में बहुत ही ज़्यादा गर्मी फील कर रहे हैं, अचानक से आपको घबराहट होती है, बहुत ज़्यादा आपका पसीना निकल रहा है, तो ऐसी कंडीशन में सबसे पहली चीज़ है कि आपको आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है। आपको दिन भर में आठ से दस ग्लास पानी ज़रूर पीना चाहिए, इससे आपकी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल में रहेगा और आपको डिहाइड्रेशन की समस्या भी नहीं होगी। तो आप पानी का सेवन अच्छे से करें और अगर आप बाहर जा रहे हैं तो साथ में एक बॉटल ज़रूर रखें। इसके अलावा आप फ्रूट जूसेस का भी सेवन कर सकती हैं, लेकिन जूसेस घर में बने हुए ही होने चाहिए। नंबर टू, आपको आपके घर के टेम्परेचर को भी नॉर्मल बनाने की ज़रूरत है। गर्मियों में पसीने की वजह से गर्भवती महिला को Overheating का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे में आप अपने घर में वेंटिलेशन को बनाए रखें, यानी आपके घर में हवा आनी जानी चाहिए, यानी पास होनी चाहिए हवा। अगर कमरे में लू है, गर्म हवा आ रही है तो खिड़कियां बंद कर दे और आप अपने घर का जो एसी है या फिर कूलर या फिर फैन आप इस्तेमाल करें ताकि आपकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ना बढ़े। नेक्स्ट है, आपको कंफर्टेबल क्लोथ्स पहनने चाहिए। गर्मियों में आपको ज़्यादा चिपके हुए कपड़े नहीं पहनने चाहिए। सूती और कॉटन के कपड़े आपको पहनने चाहिए। सूती कपड़े पहनने की वजह से आपकी बॉडी पसीना एब्जॉर्ब कर लेता है। इसके अलावा आप हल्के रंग वाले कपड़े पहने, इससे आपके बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल रहता है। आपको जब भी ये प्रॉब्लम हो उस टाइम आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको ज़्यादा धूप में नहीं निकलना है बाहर। प्रेग्नेंसी में बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल रखने के लिए आपको बाहर धूप में ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपको नहाने के लिए बहुत ही ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना है।
आपको नॉर्मल या फिर गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है, जिससे आपकी बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल बने रहे। प्रेग्नेंसी टाइम में अगर आपको बहुत ही ज़्यादा गर्मी फील हो रही है तो आप छाछ पी सकती हैं, नींबू पानी पी सकती हैं, नारियल का पानी भी आप पी सकती हैं। ये आपकी बॉडी की जो गर्मी है, टेम्परेचर है, उसको कंट्रोल में रखने में मदद करेगा और इन चीज़ों से आपके बॉडी को ठंडक मिलती है। तो दोस्तों, आप इन सभी चीज़ों को ज़रूर ट्राई करें अगर आपको प्रेग्नेंसी के दौरान Overheating की प्रॉब्लम हो रही है तो। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और भी वीडियोज़ के लिए। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.